नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताज़ा खबरों में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर लेकर के आ रही है rajasthanmausamvibhag व भारतीय मौसम विभाग के अनुसार कि मौसम है जो फिर से अलर्ट हो चुका है। अब rajasthan में मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। वही बात करें 17 जुलाई की, तो 17 जुलाई के पूरे rajasthan में येलो अलर्ट जारी कर रखा है, यानी निम्न से भारी बारिश की संभावना बनी हुई है। जबकि दोस्तों पूर्वी जिले हैं जो अलर्ट पर रहेंगे, यानी गहरे काले बादलों के साथ निम्न से भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है। साथ ही साथ कुछ जिलों में बिजली गिरने की चेतावनी जारी कर दी गई है मौसम विभाग के अनुसार। अब बात करें दोस्तों 18 और 19 इन दोनों डेटों में भी खतरनाक बारिश की संभावना बनी हुई है। पूर्वी जिलों में तो ऑरेंज अलर्ट है, जबकि पश्चिमी rajasthan में निम्न बारिश की संभावना बनी हुई है क्योंकि येलो अलर्ट जारी कर रखा है। कुछ जिलों में मध्यम तो कुछ जिलों में भारी बारिश की संभावना बनी हुई है दोस्तों पश्चिमी rajasthan में भी। अब बात कर लेते हैं कि आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप जानते हैं इस चैनल के माध्यम से एकदम सटीक जानकारी दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार मौसम में जो किस प्रकार बना हुआ है,
इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जानेंगे जिले व जिले कि मौसम में जो किस प्रकार बना हुआ है, किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है, यानी मौसम में बदलाव आया है या नहीं जान लेते हैं दोस्तों। 17 जुलाई की जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है, यानी किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है, मौसम में परिवर्तन है या किस प्रकार बना हुआ है दोस्तों जान लेते हैं। 17 जुलाई की स्थिति है तो 17 जुलाई को पूरे rajasthan में ही येलो अलर्ट जारी कर रखा है, यानी निम्न से मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है दोस्तों। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पूर्वी जिलों की, तो पूर्वी जिले हैं दोस्तों, ये जिले निम्न से मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। जबकि दोस्तों पश्चिम rajasthan की बात करें दोस्तों, पश्चिम rajasthan में निम्न बारिश की संभावना बनी हुई है दोस्तों। सबसे पहले पूर्वी rajasthan की बात करते हैं तो पूर्वी rajasthan झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, जयपुर आदि जिले दोस्तों, इन जिलों में निम्न या मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है, यानी दोपहर बाद मौसम में जो अलर्ट हो सकता है और निम्न से भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है। जबकि बात करें दोस्तों बारा, कोटा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, कोटा, इधर से सिरोही, राजसमंद, भीलवाड़ा, पाली आदि जिले दोस्तों, इन जिलों में मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार मौसम में जो सुबह से ही साफ रहेगा, दोपहर बाद अलर्ट हो सकता है दोस्तों। जबकि दोस्तों पश्चिम rajasthan की बात करें दोस्तों, पश्चिम rajasthan में हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, इधर से जोधपुर, नागौर, चूरू और जैसलमेर, बीकानेर आदि जिले दोस्तों, इन जिलों में निम्न बारिश देखने को मिल।
अब साथ ही साथ बात कर लेते हैं दोस्तों इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार कि 18 जुलाई की जो स्थिति है, जो किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है, मौसम में बदलाव है या नहीं जानेंगे दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार। तो 18 जुलाई की जो स्थिति है जो पूरे rajasthan में ही निम्न से भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों पश्चिम rajasthan में तो येलो अलर्ट है, जबकि पूर्वी rajasthan में ऑरेंज अलर्ट जारी कर रखा है, यानी गहरे काले बादलों के साथ गर्जनाक बारिश की संभावना बनी हुई है पूर्वी rajasthan में। तो पूर्वी rajasthan की बात करेंगे तो दोस्तों कुछ जिलों में हल्की मध्यम बारिश तो कुछ जिलों में भारी बारिश की संभावना बनी हुई है। वहीं बात कर लेते हैं दोस्तों झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर, दौसा, जयपुर आदि जिले दोस्तों ये जिले सुबह से ही अलर्ट हो सकते हैं, यानी खतरनाक बारिश की संभावना बनी हुई है दोस्तों अठारह जुलाई को, यानी दोपहर बाद स्थिति में बदलाव आ सकता है और भी खतरनाक बारिश की संभावना बताई जा रही है। साथ ही साथ बिजली गिरने की चेतावनी भी जारी कर दी गई मौसम विभाग के अनुसार। अब बात करें दोस्तों बारा, कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, राजसमंद, पाली आदि जिले दोस्तों इन जिलों में भी मौसम है जो अलर्ट रह सकता है, यानी दोपहर बाद खतरनाक बारिश की संभावना बनी हुई है, क्योंकि पूरे पूर्वी राजस्थान में ऑरेंज अलर्ट जा, जारी कर रखा है दोस्तों। जबकि बात करें दोस्तों पश्चिमी राजस्थान की हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, इधर से जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, नागौर, चूरू आदि जिले दोस्तों ये जिले निम्न या मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है। मौसम में जो बिल्कुल साफ रहेंगे। दोपहर बाद कुछ जिलों में निम्न व मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। तीस से चालीस की स्पीड से हवाएं बह सकती है दोस्तों। अब बात करें उन्नीस जुलाई की बात करें दोस्तों, उन्नीस जुलाई की जो स्थिति है जो किस प्रकार बनी हुई है मौसम विभाग के अनुसार जान लेते हैं जिले बाय जिले, क्योंकि उन्नीस जुलाई को मौसम में परिवर्तन तो नहीं है, लेकिन दोस्तों कुछ जिलों में भारी बारिश तो कुछ जिलों में मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है, क्योंकि वही स्थिति बनी हुई है जो अठारह जुलाई को स्थिति बनी हुई है, वही स्थिति सत्रह जुल उन्नीस जुलाई को बनी हुई है दोस्तों। लेकिन दोस्तों पूर्वी जिले के ये अलर्ट रह सकते हैं हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, क्योंकि इधर से हरियाणा से सटे हुए जिले दोस्तों इन जिलों में भारी बारिश देखने को मिलेगी। वहीं बात करें दोस्तों इधर से जोधपुर, चूरू, नागौर आदि जिले दोस्तों ये जिले निम्न बारिश देखने को मिलेगी। और जबकि बात करें दोस्तों इनमें बीकानेर और जैसलमेर, इनमें मध्यम बारिश हो सकती है दोस्तों, यानी निम्न से मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है पश्चिम राजस्थान में। जबकि दोस्तों झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा इन जिलों में निम्न से भारी बारिश व कुछ जिलों में बिजली गिरने की चेतावनी जारी कर दी गई मौसम विभाग के अनुसार। तो अगर आप बता देते।